आप भी देना चाहते हैं अपने घर को एक नया लुक तो कंचन ट्रेडर्स आपके लिए लाए हैं माबल, टाइल्स, कोटा स्टोन, ग्रेनाइट आदी की बहतरीन रेंज जो दे आपके घर को एक बहतरीन लुक कंचन ट्रेडर्स आपको सभी चीजे उचित दामों पर उपलब्ध कराते हैं और सेल के साथ साथ कंचन ट्रेडर्स माबल्स और ग्रेनाइट की सर्विस भी प्रूवाइड करते हैं और फ्री कंसल्टिंसी भी करते हैं कंचन ट्रेडर्स के पास सारा सामान प्रीमियम क्वालिटी पर मिलता है तो आज ही कंचन ट्रेडर्स से संपर्क करें इनकी कॉंटाक्ट डिटेल्स है कंचन ट्रेडर्स 9933211720 9476085912 03192210668 नेर बर्ड लाइन जंक्शन 300 मीटर कैलिकट रोड पोर्ट ब्लेर साउथ अंदमान 744105 उसका कर्म किया गया और साती सफ़ उसका निर्मा महत्या कर दिया गया तो इसी सिलसिले में आज जन के पेरेंट से हम लोग बात करते हैं आए और तो मैं बताएए बच्ची की साद क्या हुवा था उसदीन बच्ची खेलने गई रही बच्ची मतलब घर से तीन बची के टाम में खेलने निकली रही बच्ची नहीं आ रही थी तो मैं बेटा को बेजी तो बेटा मतलब गए उनको देखने के लिए तो उनको किसी ने बुलाया बोलके मेरे को बताए बेटा फिर मेरे घर में मेरी एक ब तो मेन आलगो हमारे महां नहीं आई थो मुझेना तो मैं मेरा इसए नाम लिए लिए रहा उनके घर की तरफ में गई तो वहां पर भी बच्चे 있나 नहीं फिर वहां पर भी नहीं के लिए चली गई और दुकान की तरफ में बच्ची उधर भी खेलने जाती रही कभी कभी उनके भाई के साथ में मैं वहां भी गई वहां पर भी मेरी बच्ची मेरा को नहीं दिखाई दी महां मैं दुकान में कुछ समान ली फिर उसके बाद में मेरे दिल में सांती नहीं था मैं वहाँ से रिटन आई, रिटन आने के बाद में फिर मैं घर में समान चोड़के मेरे बेटे को यही पर रहो बेटा दिदी के साथ में बोलके मैं यहां से भी निकल के फिर से दुबारा चली गई जाने के बाद में इधर ऊदर ढून्ती रही, अगल में, अगल बगल एक दो ओरते मेरा को मिले, उन से पुछी मैं पुछने के बाद में मतलब उन लोक बोले नही से रिटन आई, रिटन आने के बाद में मैं फिर भी मेरे दिल में सांती ने तार ढूंडी रही थी, मेरे गलती थी कि मैंने किसी के घर जाकर मतलब किसी को नहीं बोली, मैं मानती हूँ अपना गलती कि मैं घर घर जाकर अपना बात नहीं बोली, इसके लिए साहिद कुछ हैं उन लोग मेरे बारे में जो भी बोल रहे हैं उनको छोड़िये मेरे साथ मेरे साथ दीजी और कातिल जो है खुले आम घुम रहा होगा उनको पकड़ने में हमारे मदद करो आप लोगो मालूम है तो आप लोग खुल कर बोलिये हमारे बारे में ये मत बोलिये कि कहां से उन बन गई रही या क्या कहूं मेरे दिमाग काम नहीं कर रहा थाया, मेरी बच्ची को इसकूल के गर में वा झूडती रही उन ले नहीं हुआ मेरी उल्काइब मेरी भूल वा ही ती के इससी बच्ची के घर में होगी बोल के मैं अपने आपको थोड़ा धील छोड़ दी, तो प्लीस मैं उन सबी बातों से माफी मंगते, आप लोग वह अमारे बारे में घंदे वड़ ना बोले, हमारे बारे में घंदे विचार ना करें, आप लोग कम से कम बस्ती वाले मिल के आप लोगो भी पता होगा, तो प्लीज उस कातिल को हमारे सामने ला ये कातिल, आज मेरी बच्ची के साथ में ऐसा करा, मेरी बच्ची चली गई, मुझे तो बहुत दुख है, कल ऐसा नहों कि आप लोग उसके साथ में, कोई मा के साथ में, या कोई बहन के साथ में, या कोई बच्ची के साथ में ऐसा कीजिए धन्याबाद तो मैं अपसे सवाल पूछती हूँ तो आठ तरिकों आप लोगों को बच्ची नहीं मिली नहीं मिली फिर उसके बाद क्या नौ तरीकों क्या हुआ मतलब आठ तरीकों कब तक आप लोग धूनते रहें आठ तरीकों मैं सड़ेचे साथ 12 तक बच्ची के तो डूनती रही, उसके पापा आएंगे बोलके डूनने जाएंगे सोची, तो उसके पापा लेट से आए, लेट हो गया था, उनको काम गए हुए, वो दस सड़ दस के करीब उसके पापा आए, उनके पापा को भी मैं बोली, उनके पापा जाने ही वाले थे पर उनके पापा को मैं ही मना करी क्योंकि किसी घर में जाकर अभी हम लोग रात को दर्वाजा खट-खट आएंगे तो उन लोग कहीं गुस्सा हो जाएंगे क्या हो जाएंगे बोलकि हम लोग नहीं बोल पाए दूसरे दिन जब हम बच्ची को पांच बज़े से ढूंड रहे थे सुबह अरत मेरे साथ में आया नहीं कोई बच्चे मेरे साथ में आया उन लिगत स्रीप मेरी एक जठानी ती वो यह सब बात थुनके आई और बच्ची अब तक नहीं आई है ये बोली मेरे जठानी वहां से निकलकर जिस दिस त्रब में मेरे बैड़ी का डेट बाडी मिला वहाँ दो बर रण लगाई, दो बर घुमी, पर वहाँ पर भी मेरी बच्ची उस समय नहीं थी, उसके बाद में पुलिस चानविन करने के बाद में मेरी बच्ची नहीं मिली, डौग आया, पुलिस को कब जानकारी मिली इस बात की, आप लोग कब उनको जानकारी दिये, मैं पुलिस को सुबा जो फोन करे थे, सुबा जो फोन करे थे, सुबा जो फोन किये थे, आप लोग पुलिस को, वो कितना बज़े किये थे, सुबा छे बज़े को, सारे छे बज़े, सारे छे बज़े, और उसके बाद पुलिस आ है, उसके बाद पुलिस आ है, उसके बाद क्यों पुलिस जब से जब आया जो जितना बज़ आप लोग बुलाए क्या क्या हुआ उसके बताई की नोट रजू जब तैमिंग, पुलीस को जब हम और कॉल करें तब 6, 7 बज़े के करीब था होगा पुलीर को कॉल करने के बाद में पुलीस आदा गंटे के करीबन आ चुके थे यहां पर पुलीस भी आ कर हम से पूचताच करने के बाद में चान बिन करें घर घर जा कर ढूंडें तब ही बच्चि नहीं मिली। को चुट्टी होने स्टैम में दो ड़ाई बजे की टैम में बच्ची की डड़ बाड़ी किसी ने देखा और उनके बाद में वो जाकर बगल में किसी को बताए कि वहां पर एक बच्ची की ड़ड़ बाड़ी पड़ी है उनके मुह में मख्यां बैठी हुई है बोलके बताए वो तो पोलिस जा कर देखाए। कि मेरे को उतना जानकारी नहीं है, क्यों मैं उस्मय घर पर ही थी। मेरे साथ में दो कॉंश्टिबल छोड़े हुए थे उसमें मैं घर पर ही थी जब बच्ची की डॉट बाड़ी उठा के उन लोग सामने लेकिया कि मतलब पनी में रख दिये थे उनके बात में हमें पहचान के लिए लेके गए कि बच्ची वही है कि कौन है तो मैं जाकर देख के बच्ची मेरी ही बच्ची थी मैरी ही बच्ची मैंने जो कपड़ा पहथा porte ottan मैंने जो माला सो बना है कि बना कर खेलने के लिए दा लोग other he golski को अगर उनको प्लीस अगर मौत की सज़ा नहीं दे सकती है तो हम लोगों के हवाले कर दीजे ताकि हम उन्हें सज़ा दे सके ताकि और किसी बच्ची के साथ या किसी मां के साथ या किसी बेहन के साथ में ऐसा ना हो कभी तो जब बच्ची की बाड़ी मिली पुलीस को तो पुलीस उसको बाड़ी को लेके गए जब पुलीस को बाड़ी मिली पुलीस यहां से बच्ची को लेकर जीवपन स्मार्टम करके फिर हमें डेट बाड़ी सौपा गया तो पोस्ट मार्टम का जो रिपोर्ट है वो आपको मिला है अभी तक पोस्ट मार्टम का रिपोर्ट तो अभी तक हम लोगों को नहीं मिला है तो आपने पुलिस से यह जानकरी लेने की कोशिज की या प्रसासन से की आप लोगों को रिपोर्ट क्यों नहीं मिला है अभी तक तो हम गए नहीं है कल भी हमारे वहाँ पुलिस वाले आये रहे उन्हों पूछताच करके फिर से गए है अब तक हम लोग पुलिस वाले के पास में नहीं पूछें पोस्ट माड़ा रिपोर्ट के बारे में हम लोग जाएंगे उनको पूछेंगे कि हमको तो जो हो गया तो हो गया अब हमारी बच्ची की जो भी रिपोर्ट है वो तो हम पूछेंगे हम हमें चाहिए ही और जो कातिल है उनको भी हम मांगते हैं हमारे साम बढ़े लड़के हैं जो अंटी हैं उनको अंटी बूलके बुलाती तो आज मेरे बच्ची के साथ मैं ऐसा हुआ कम से कम उनका निया है तो मुझे चाहिए ही और हम आपसे जानना चाहता है कि यहां के जो कांसिलर है उन से आप आपने इस सिलसले में कुछ जान करे लेने की कोशिस की है कि रिपोर्ट की उनी मिला यह सब इसके बारे में कि यहां कॉंसलर सर कल आये रहे हमारे गर में कल कॉंसलर सर आये रहे आने के बाद में कॉंसलर सर से हम पूछे रिपोर्ट तो हम यह अब तक नहीं मिला है कॉंसलर सर के साथ में और मैडम भी आये रहे हैं मैडम लोग से भी बात हुआ मैडम लोग भी बोले ठीक है हम पुलिस पुलिस से जाकर मिलेंगे, बाते होते करेंगे, जो अपरादी है, उनको सामने भी लाएंगे, लाएंगे, वो अरके बोले हैं उन लोग, और रिपोर्ट के बारे में भी मैं पूछी हूँ कि कॉंसलर सर कम से कम हमारी मदद करेंगे, यह बोले हैं। जी, तो हम आप से और एक बात जानना चाहते हैं, कि यह जो हादसा हुआ है, आपके यहाँ पे इस जगह में, तो इसमें आपके परोसियों का क्या कहना है इस मामले में। अचति परोसियों तो जब से हमारे साथ में यह हादसा हुआ है, कितना भी, कुछ भी हो, परोसी मदद करते हैं। अनजान हो, जानते हो चाहे ना जानते हो, पड़ोसी तो मदद करना ही चाहिए पड़ोसी को, पर यहां पर तो मैं देखी, कोई पड़ोसी मतलब हमारी मदद के लिए नहीं आए, हमसे मतलब ऐसा कुछ पूछे ही नहीं, बस एक दो जन होंगे जो इक्के दुख्के लोग है, जो बोले कि कातिल है कातिल को सजा दिलाईए इतनी बात बोलते हैं और उन लोग तो सिर्फ इतना ही बोलते हैं कहां से आए हैं इन लोग कहां से भाग कर आए हैं क्या हम पाकिस्तान से आए हैं या इंडिया के हैं या और कहीं के हैं जो इन लोग हमारे साथ में ऐसा सवाल करत हैं जी टी